हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवशंकर शर्मा और Diksha academy Mundra YouTube channel में आप सभी मित्रों का फिर से स्वागत है। आज हमारा डिफरेंशिएशन का थर्ड पार्ट है, ठीक है। पहले दो पार्ट हम करा चुके हैं, अभी थर्ड पार्ट हम करा रहे हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम क्या कराएंगे, आपको first principal वाला मेथड बताएंगे, ठीक है। तो first principal वाला मेथड करने से पहले मैं आपको एक दो चीज़ बता देता हूँ, ठीक है। जैसे ये लिखा हुआ है, इसको हम बोलते हैं डेल वाई, ठीक है। ये डी होता है एक तरीके से, इस तरीके से डेल और वाई हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो डेल वाई होता है एक तो, और एक होता है डेल एक्स। तो del y upon del x is called the incremental ratio. इसको हम क्या बोलते हैं, इंक्रीमेंटल रेशियो। ये होता है वाई जो है वो इंक्रीज या डिक्रीज करती है विद रिस्पेक्टिव एक्स के, ठीक है। तो हम इसको ऐसे बोल सकते हैं भाई del y is increasing with respective to del x, या फिर इसको इंक्रीमेंटल रेशियो बोल सकते हैं। और जब हम ये del y upon del x निकालते हैं तो हम किसी फंक्शन पे कोई वैल्यू या लिमिट लेते हैं del x tend to zero. जैसे इसमें ये नीचे डेल एक्स था ना, तो हमने यहाँ पे एक लिमिट ले ली del x tend to zero, और del x tend to zero लेंगे और जब जो आंसर आएगा तो उसको हम d y upon d x में लिखते हैं। किस में लिखते हैं, d y by d x में। तो ये आपको याद रखना है, समझ गए, ठीक है। अब देखो, अब मैं आपको बताता हूँ मेथड किस चीज़ के। Find the derivative of the function from first principle. First principle जो हम निकालते हैं, अभी जो हमने पहले वाले दो वीडियो किए थे उसमें मल्टीप्लीकेशन का और डायरेक्ट कुछ मेथड बताए थे मैंने आपको। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि first principal कैसे निकाला जाता है, भाई first principal के मेथड क्या है निकालने के, ठीक है। तो first principal के बिल्कुल सिंपल सिंपल से मेथड है। जैसे कोई एक फंक्शन है, हमने y is equal to एक फंक्शन ले लिया एफ एक्स, ठीक है। अब ये हो गया हमारा फंक्शन। अब क्या करते हैं, हम एक इंक्रीमेंट वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। दोनों साइड में एक इंक्रीमेंट वैल्यू ले लेते हैं, भाई मान लेते हैं जो भी आपको मानना है। तो डेल एक्स तो मान लो एक्स में इंक्रीज हो रही है और डेल वाई वाई में इंक्रीज हो रही है, तो वाई की कुछ इंक्रीमेंटल वैल्यू ले लेते हैं डेल वाई, ठीक है। नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी। और फंक्शन के अंदर हम एक्स का फंक्शन है तो एक डेल एक्स ले लेते हैं, ठीक है। ये ले लिया हमने। तो ये हमारा था स्टेप फर्स्ट। स्टेप फर्स्ट मान लो कोई फंक्शन है, ठीक है। फिर स्टेप सेकंड, स्टेप सेकंड में हम क्या करते हैं, डेल वाई और डेल एक्स मतलब इंक्रीज कर देते हैं दोनों में, ठीक है। फिर अब हम क्या करेंगे, अब एक फंक्शन के हिसाब से इस फंक्शन में से हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे स्टेप थ्री में। स्टेप जो थ्री है हमारा, उसमें हम क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो देखो y में से इधर तो y मतलब y में से y सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो डेल y बचेगा सिर्फ, ठीक है। और इधर f x plus del x में से ये एफ एक्स हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो देखो ये जो फंक्शन है ये x के अंदर इंक्रीज हो रहा है, ये डेल एक्स अलग लिख दिया मैंने, ये अलग नहीं होगा, ये x के अंदर ही इंक्रीज होगा डेल एक्स इस तरीके से। तो इसको मैं लिखूंगा f x plus del x, ठीक है, क्योंकि x की इंक्रीमेंटल वैल्यू है। और इसके अंदर फिर प्लस कर देंगे, सॉरी माइनस कर देंगे कौन सा फंक्शन, एफ एक्स। तो इस तरीके से हो गया। अब ये इधर तो रहेगा डेल वाई खाली, और इधर f x plus del x minus f x, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, डेल एक्स से दोनों साइड में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो डेल एक्स से डिवाइड कर देंगे, ये स्टेप हो गया हमारा फोर्थ स्टेप, फोर्थ बोल सकते हो इसको, ठीक है। फिर इसके बाद सॉरी, अब इस स्टेप के बाद क्या करेंगे, अब जो है हमारा लगभग सॉल्यूशन आ गया। अब हम लिमिट रख देंगे दोनों साइड में, तो इधर तो लिख देंगे limit del x tend to zero और del y upon del x, ठीक है। और del y upon del x किसके इक्वल आ जाता है, d y by d x के। तो हमारा जो d y by d x है, d y by d x, ठीक है, derivative with respective to x, वो क्या आ जाएगा, f x plus del x minus f x और डिवाइड बाई डेल एक्स। इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। ये हमारा मतलब इस तरीके से चार पांच स्टेप में आप इसको, ये पांचवा स्टेप मान लो, ऐसे चार पांच स्टेप में आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो हम एक, मैं आपको एक करवा देता हूँ, ठीक है, जो हमारा बेसिक फॉर्मूला है उसका मैं आपको first principal से करा देता हूँ, ठीक है। डेरिवेटिव ऑफ हम एक्स टू पावर एन का कर लेते हैं, एक्स टू पावर एन का डेरिवेटिव करते हैं किससे, बाई first principal से। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, लेट मान लेते हैं, ठीक है। पहला स्टेप इसको y के इक्वल मान लें, या फिर हम इसको इस तरीके से लिखें y is equal to x to power n, ठीक है। तो अब ये हमारा फंक्शन हो गया। तो अब वैसे ही हम इंक्रीज करेंगे y में डेल y, ठीक है। आप मान सकते हो let del x be a small increment in x and del y be a small increment in y। लिखना है आपको एक स्टेप में, let del x be a small increment in x and del y be a small increment in y, ठीक है। तो अब हम दोनों साइड में कर देते हैं। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ठीक है। कौन सी हो गई, फर्स्ट इक्वेशन। अब सेकंड हम करते हैं y प्लस डेल y, ठीक है, और इधर x प्लस डेल x, और दोनों की पावर एन, ठीक है। ये होगी हमारी सेकंड इक्वेशन। अब हमारा थर्ड स्टेप में मैंने क्या बताया था आपको कि हम इसमें सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्ट फर्स्ट फ्रॉम सेकंड। अब सब्ट्रैक्ट फर्स्ट फ्रॉम सेकंड करेंगे तो इस इक्वेशन में से हम ये वाली माइनस करेंगे तो वाई सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो इधर बच जाएगा डेल वाई और उधर क्या बचेगा x plus del x power n और माइनस एक्स पावर एन, ठीक है, ये आ जाएगा हमारा। अब देखो अब हम क्या करेंगे, इधर डेल वाई रह गया, कोई दिक्कत नहीं है, पड़ा रहेगा अकेला, और इधर से हम x to power n common ले लेते हैं, तो मैंने x की पावर एन कॉमन लिया, तो देखो इस ब्रैकेट में से इसकी भी और इसकी भी दोनों की x की पावर एन है, तो यहाँ से तो वन रह गया अगर x कॉमन लेते हैं तो, और इधर डेल एक्स के नीचे मैं x कर देता हूँ और अब दोनों की पावर n कर देता हूँ, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हम इस तरीके से कॉमन ले लेते हैं। आपको पता भी होगा टेंथ में हम काफ़ी क्वेश्चन इस तरीके के कर चुके हैं, ठीक है। अब देखो इस तरह का करने के बाद अब आपने इलेवेंथ में बाइनोमियल एक्सपेंशन पढ़ा होगा, ठीक है। अब जो ये वाला फंक्शन है ना, इस पे हम बाइनोमियल एक्सपेंशन लगा देंगे, ठीक है। तो इधर तो डेल वाई ऐसे का ऐसा और एक्स की पावर एन ऐसे का ऐसा, ये ले लिया ब्रैकेट के बाहर जो है ये यहाँ तक की वैल्यू ऐसी कैसी आई, और इस पे लगा देंगे हम क्या है बाइनोमियल एक्सपेंशन। तो बाइनोमियल एक्सपेंशन लगाएंगे तो वन प्लस पावर एन और फिर डेल एक्स अपॉन एक्स, ठीक है, और फिर प्लस एन पावर, मतलब पावर डिक्रीज होती जाती है, ठीक है ना, और अपॉन वैल्यू बढ़ती जाती है, टू फैक्टोरियल फिर थ्री फैक्टोरियल, और यहाँ पे डेल एक्स अपॉन एक्स की पावर क्या हो जाएगी, बढ़ती जाएगी, ठीक है ना। अगर आपको बाइनोमियल का याद नहीं है तो आप बाइनोमियल का एक बार रिवाइज कर लें, तो इस तरीके से चलता जाएगा, आगे प्लस भी लगा सकते हो, डॉट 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 डॉट, ठीक है, और हम यहाँ पे बंद कर देंगे, और ये जो अपना लास्ट का माइनस वन है ये बाहर लिख देंगे माइनस वन, और ये इधर भी ब्रैकेट लगा देंगे और ये बड़ा ब्रैकेट इधर लगा देंगे, ठीक है। अब ये हो गया हमारा डेल वाई का सारा कंबाइन, ठीक है, समझ गए इतना। अब देखो अब हम क्या करते हैं, डेल वाई को एक बार अगर हम इसको खोल देंगे, ठीक है ना, तो ये वन से ये बाहर वाला वन कट जाएगा, इस वन से ये माइनस वन कट जाएगा, तो इधर रह गया हमारा डेल वाई और इधर रह गया एक्स टू पावर एन, और फिर बाकी क्या बच गया n del x upon x plus n into n minus one upon two factorial और फिर del x upon x whole square और plus dot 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 ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। अब मैं दोनों साइड में क्या करता हूँ, डेल एक्स से डिवाइड कर देता हूँ, dividing del y del x by both side, ठीक है। तो मैं इधर भी कर देता हूँ del y upon del x और इधर भी x to power n upon del x, हमें लिखना पड़ेगा दोनों साइड में। और अब देखो अगर डेल एक्स लिख दिया तो हमें इधर limit del x tend to zero करनी पड़ेगी। Del x tend to zero करेंगे तो देखो भाई इधर से एक डेल एक्स हम कॉमन लेते जाएंगे, ये डेल एक्स कॉमन ले लिया तो इधर अंदर क्या बच गया, एन, ठीक है, प्लस फिर इधर n into n minus one upon two factorial, और एक डेल एक्स कॉमन बच गया तो यहाँ पे तो सिंगल डेल एक्स बच गया और नीचे बच गया एक्स स्क्वायर, ठीक है, और plus dot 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 dot, क्योंकि डेल एक्स बढ़ता जाएगा, ठीक है। अब देखो सिंपल सा है, अब हमें क्या करना है, डेल एक्स जो है हमारा, ठीक है ना, डेल एक्स जीरो हो जाएगी लिमिट डेल एक्स की, तो ये तो हो जाएगा हमारा d y by d x, ठीक है, और यहाँ पे देखो ये डेल एक्स से ये डेल एक्स कट जाएगा, तो यहाँ कितना बचेगा, एक्स की पावर एन बचेगा, और बाकी क्या हो जाएगा सारा जीरो हो जाएगा, और अंदर क्या बच जाएगा हमारा एक एन, ठीक है, एक एन बच जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन पूरा सोल्व हो जाएगा। और इधर हमारा ये x की पावर n था और इधर एक वन बाई एक्स, जो ये नीचे वाला x है ये बचा हुआ है, इधर लिखा नहीं मैंने, ठीक है, ये एक x ये बच गया। तो d y by d x क्या हो गया, x to power n minus one, और ये एक एन जो है इसको मैं आगे लिख देता हूँ, तो ये हो गया हमारा first principal से सोल्व, ठीक है। ये हमने किया था x की पावर n वाला first principal से, तो इसका क्या बन गया, n x to power n minus one, ठीक है, बिल्कुल सिंपल तरीके से कराया है। देखो अब हम इसका डेरिवेटिव निकालेंगे, derivative of a x plus b power n from first principle, first principle method से इसका निकालेंगे, ठीक है। तो देखो सेम वैसे ही पहले क्या करना है, हमें y के इक्वल ले लेंगे, y is equal to a x plus b whole to power n, step first, ठीक है, मैं इधर लिख देता हूँ स्टेप फर्स्ट, सबसे पहला स्टेप यही करना, ठीक है। फिर वही हमें एक लाइन लिखनी है, डेल वाई इंक्रीज होगा y में और डेल एक्स इंक्रीज होगा x में, ठीक है। तो मैं इधर y प्लस डेल वाई कर देता हूँ और इधर a x की जगह x प्लस डेल एक्स कर देता हूँ और प्लस b और होल टू पावर n, ठीक है। ये दूसरी पॉइंट होगी। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट फर्स्ट फ्रॉम सेकंड। तो देखो इसमें से अगर इसको मैं माइनस करूंगा तो y माइनस का होगा तो y से y कट जाएगा, इधर क्या बच गया डेल y, ठीक है। और फिर इधर ये वाला ले लेता हूँ पहले और माइनस फिर ये वाला, तो मैं एक बार ऐसे का ऐसा लिख देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। a फिर x प्लस डेल एक्स और प्लस b और इसकी पावर n, ठीक है, और minus a x plus b और इसकी पावर वापस से n, ठीक है। अब ये हो गया हमारा, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम कॉमन लेंगे ए एक्स प्लस बी। तो देखो इधर इसको हम अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है, a x plus a del x plus b और whole power n minus a x plus b power n, ठीक है, और यहाँ पे बाहर है डेल वाई। अब मैं डेल वाई ऐसे का ऐसा रख रहा हूँ और a x plus b common ले लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ से तो ये सीधा आ जाएगा ए एक्स प्लस बी, ठीक है, और इसकी पावर कर देता हूँ एन। तो देखो इन दोनों की जगह तो वन बच गया, लेकिन कॉमन तो इसमें से भी लेना पड़ेगा ना, तो इसके पास तो है ही नहीं ए डेल एक्स, तो इसके मैं डिवाइड में कर देता हूँ ए एक्स प्लस बी, जैसे हम टेंथ में करते थे, ठीक है। तो a x plus b divide में कर दिया और एक यहाँ पे मल्टीप्लाई में था, मल्टीप्लाई वाला हमने ले लिया कॉमन, और पूरे की पावर क्या हो गई एन, फिर माइनस और इसकी जगह मैं लिख देता हूँ वन, क्योंकि ये भी हमने कॉमन ले लिया, और यहाँ पे लगा दिया दूसरा ब्रैकेट, बड़े वाला ब्रैकेट, ठीक है। यहाँ पे ये करली ब्रैकेट लगाना था, मैंने दूसरा लगा दिया, आप ध्यान रखना। अब देखो इतना होने के बाद, ठीक है, यहाँ तक अगर आपको समझ में आ गया तो कुछ भी हार्ड नहीं रहा, बिल्कुल सिंपल हो गया हमारा, ठीक है। अब ये इसकी टर्म्स बढ़ती जाएंगी। अब हम क्या करते हैं, दोनों साइड डेल, पहले तो ये जो डेल एक्स था, ठीक है ना, ये कॉमन ले लेंगे। तो डेल एक्स कॉमन लेने के बाद हमारा आधे से ज़्यादा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा सिंपली। पहले डेल वाई से हम डिवाइड, डेल एक्स से डिवाइड कर देते हैं दोनों side, del y upon del x, step wise step करते हैं। तो मैं इधर भी क्या करता हूँ, डेल एक्स से डिवाइड कर देता हूँ, तो a x plus b to power n, और इधर कर दिया मैंने डेल एक्स से डिवाइड, और ये सॉरी पहले बड़ी ब्रैकेट लगा देते हैं और फिर ये curly bracket one plus a del x upon a x plus b, और ये वापस से करली ब्रैकेट पावर एन और माइनस वन। अब देखो, अब हम इस पे बाइनोमियल एक्सपेंशन लगा देते हैं, a plus x to power n वाला, ठीक है। तो इधर तो हो गया हमारा del y upon del x, और इधर देखो a x plus b upon del x, और इधर एक्सपेंशन लगाएंगे तो देखो वन, वन तो ऐसे कैसा प्लस, फिर वन के बाद आ, क्या होता है, वैसे तो वन कट जाएगा लेकिन फिर भी हम एक बार लिख लेते हैं एन, फिर एन का a del x upon a x plus b ऐसे कैसा, या कि फर्स्ट टर्म, फिर ऐसे ही बढ़ाते हुए टर्म में लिखेंगे तो एन और एन माइनस वन और डिवाइड में टू फैक्टोरियल हो जाएगा इसका, और ये ए डेल एक्स ऐसे कैसा और ए एक्स प्लस बी।
इनका क्या हो जाएगा स्क्वायर, और इंक्रीज होता जाएगा ऐसे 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 बढ़ता जाएगा, और लास्ट में हमारा माइनस वन, मान लो जहाँ पे भी ब्रैकेट खत्म होती है उसके बाद हम माइनस वन लिखते हैं, तो माइनस वन से तो ये कट जाएगा हमारा, ठीक है। और इसको कटने के बाद अब हम क्या करते हैं, हमें देखो ये डेल एक्स था, इसको खत्म करना है तो हम डेल एक्स कॉमन लेंगे, ठीक है। तो हम डेल एक्स कॉमन लेते हैं, बाहर तो आ गया हमारा ए एक्स प्लस बी, और यहाँ पे हमने ले लिया डेल एक्स कॉमन, और इधर भी हो गया हमारा डेल एक्स, ठीक है। अब अंदर क्या बच गया एन, और डेल एक्स गया बाहर तो एन ए और upon A x plus B, और प्लस ये देखो डेल एक्स एक बाहर गया और एक बच गया यहीं पे, तो इसको आप लिख सकते हो N minus one upon two factorial और एक सिंगल डेल एक्स लिख दिया, और बाकी क्या बच गया ए एक्स प्लस बी और इसका होल स्क्वायर ये लिख दिया हमने, ठीक है। और डॉट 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 ऐसे ही प्लस प्लस होता जा रहा है। अब मैं ऊपर कर लेता हूँ इसको थोड़ा। अब देखो इसके बाद हमने क्या किया, अब ये डेल एक्स जो हमने कॉमन ले लिया तो ये तो कट गया इधर, और इधर क्या हो गया del y by del x. अब मैंने बताया कि अगर हम del y by del x limit x del x tend to क्या कर देंगे zero, del y by del x और लिमिट जो है del x tend to zero कर देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा d y by d x. और इधर जो सॉल्यूशन बचेगा वो क्या बचेगा, देखो ये ए एक्स प्लस बी तो ऐसे का ऐसा बच गया, ठीक है, डेल एक्स से डेल एक्स खत्म हो गया, और इधर अंदर क्या बच गया एन ए, ठीक है, और upon A x plus B, ये बच गया हमारा। और बाकी के स्टेप्स क्या होते जाएंगे zero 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 zero, ये इस तरीके से होते चले जाएंगे हमारे, ठीक है। तो बाकी काम आगे क्या कर देते हैं, जीरो लिख दें। अब देखो क्या बच गया हमारा, बाहर क्या था हमारा ए एक्स प्लस बी और इसकी पावर, ये एन लिखना भूल गया मैं, सॉरी भाई मैं थोड़ा कंसंट्रेट नहीं कर पाता, एन इधर भूल गया, इधर भी एन आएगा, ठीक है। देखो हमने कॉमन जो लिया था वो एन ही लिया था पहले, याद रखो, ठीक है। देखो ये रहा हमारा एन, ये रहा एन कॉमन लिया था हमने, ठीक है। तो उसी को हम कंटिन्यूस करके चलेंगे, वो मैंने लिखना भूल गया। तो ये तो आ गया हमारा एन, और बाकी क्या बच गया N A upon A x plus B, और बाकी हो गया हमारा जीरो, ठीक है। अब देखो सिंपली हो गया, ये एक जैसे है ना, ए एक्स प्लस बी की पावर एन और ये पावर वन, तो ए एक्स प्लस बी और इसकी पावर तो हम कर देंगे एन माइनस वन, और क्या बाकी क्या बच गया एन ए, ठीक है। और इधर हो गया हमारा d y by d x, ये इधर एक्स था, d y by d x, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सिंप्लीफाई first principal मेथड से। दोनों मैंने आपको बताए, एक ये वाला बताया और एक इससे पहले वाला।
ठीक है, अगर वीडियो में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। first principal का मेथड है जो कि मैंने आपको डायरेक्ट इजी वे में बताया है। तो ये दो क्वेश्चन कराए हैं मैंने आपको। अब कुछ मैं आपको एग्जाम्पल्स करा देता हूँ जिससे आपको और अच्छा लगे। तो ये वाला क्वेश्चन है, हम स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल सिंपल है, डिफ्रेंशिएट करना है इसको वन बाई रूट एक्स। हम इसको डायरेक्ट first principal से करेंगे, ठीक है। तो वैसे तो करते तो बिल्कुल सिंपल होता, वैसे तो इसकी एक्स की power minus one by two होती, तो आगे पावर आ जाती माइनस वन बाई टू और एक्स की पावर में से माइनस करते तो माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। तो सॉल्यूशन तो ये हो गया हमारा, हमें पता चल गया सीधा अगर हम डायरेक्ट करते तो, लेकिन हमें करना है first principal मेथड से, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हम इसको ले लेंगे y के इक्वल, तो y equal to one upon under root x. फिर इंक्रीज करेंगे तो y के अंदर तो डेल y कर देंगे और x के अंदर del x, x plus del x। फिर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें से पहले वाली को, तो यहाँ पे y से y खत्म हो जाएगा, इधर डेल y बच गया और इधर क्या बच गया one upon under root x plus del x और माइनस पहले वाली जो थी वो, ठीक है, पहले वाली थी हमारी वन बाई रूट एक्स, इसमें से हमने इसको माइनस कर दिया, ठीक है, तो इधर लिख दिया। अब हम क्या करते हैं, देखो इसका हमें करना पड़ेगा रेशनलाइज, क्योंकि डायरेक्ट ये होगा नहीं, ठीक है। तो हम पहले इनका एलसीएम लेते हैं, तो एलसीएम में क्या आ गया, x plus del x into under root x, ये कट गया, इधर रूट एक्स आ गया और minus x plus del x, इतना आ गया, और इधर है हमारा डेल वाई, तो ये आ गया। अब देखिए, अब इसके बाद क्या करना है, मैंने आपको सिंपली बताया कि हम क्या करेंगे, इसका रेशनलाइज कर देंगे, ठीक है। रेशनलाइज करने के बाद क्या होगा, रेशनलाइज करने के बाद कुछ टर्म्स जो हैं वो कट जाएंगी और कुछ डायरेक्टली सोल्व हो जाएंगी। तो देखो हम करते हैं, तो माइनस का था ना, तो एक मिनट मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करेंगे और प्लस वाले से कर देंगे, x plus under root x plus del x, value change करके करते हैं, x plus under root x plus del x. तो ऊपर तो a माइनस बी और a प्लस बी का फॉर्मूला लग जाएगा, तो a square minus b square हो जाएगा, तो x स्क्वायर हट जाएगा और माइनस इसका भी स्क्वायर हटा देंगे तो x प्लस डेल एक्स, ये बच गया ऊपर तो। और नीचे क्या आ गया हमारा, देखो ये तो ऐसे कैसा हो गया, x plus del x into under root x और ब्रैकेट के अंदर under root x plus x plus del x, ठीक है, ये हो गया हमारा।
इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ तक तो कोई समस्या है ही नहीं हमें, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम आई नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, देखो ऊपर ये x माइनस करेंगे तो इस x से x कट जाएगा और डेल x जो है वो माइनस का रह जाएगा। तो इधर तो मैं del y upon del x कर देता हूँ, ठीक है। और उधर अगर मैं माइनस का मतलब अगर देखो ऊपर माइनस का डेल x बच गया, ठीक है। और मैं नीचे भी क्या करता हूँ, ये थोड़ी गलत बन गई, सीधी बनानी थी, जल्दी में टेढ़ी बन गई, ठीक है। और इधर मैं नीचे एक तो डिवाइड कर दूंगा डेल एक्स से, ठीक है ना। डेल एक्स से क्यों डिवाइड किया, क्योंकि यहाँ पे भी हमने डेल एक्स से डिवाइड किया तो इधर भी हमें डेल एक्स से करना पड़ेगा, ठीक है। और ये वाला जो एक्स और डेल एक्स है इनको मैं आपस में मल्टीप्लाई करके सोल्व करूँगा, ठीक है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इस रूट एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये वाला तो बाहर रहने देता हूँ, एक्स प्लस डेल एक्स, और इस एक्स से अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ तो, तो ये तो हो गया एक्स, और फिर बाकी बच गया अंडर रूट एक्स और फिर under root x plus del x, ठीक है। और इस डेल एक्स से डेल एक्स कट गया, यहाँ तक हो गया। अब इसके आगे देखो, अब हम दूसरे वाले को मल्टीप्लाई करते हैं, del y by del x. अब देखो हमारा वन माइनस का वन बच गया ऊपर, और अब हम देखो इसको अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और या फिर आप एक काम कर सकते हो, limit del x tend to zero ले लेंगे तो फिर डायरेक्ट सिंपल हो जाएगा हमारा। तो हम ऐसा ही करते हैं, limit del x tend to zero ले लिया, तो ऊपर तो माइनस वन बच गया, और इधर देखो अंडर रूट एक्स ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया ना, और इसके बाद फिर एक्स, फिर वापस से प्लस रूट एक्स, और फिर ये फिर से जीरो हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे बाहर तो रूट एक्स था और अंदर फिर वापस से रूट एक्स बच गया, ठीक है, और ये ब्रैकेट लग गई इस तरीके से। और फिर यहाँ पे हम करेंगे माइनस वन, फिर ये बाहर है रूट एक्स, और अब ये देखो दो बार हो गया, तो ये रूट एक्स का स्क्वायर हो गया और स्क्वायर से रूट कट गया तो एक्स बच गया, एक्स और एक्स टू एक्स हो गए, ठीक है। अब देखो माइनस वन और ये एक्स की पावर कितना है वन बाई टू, और इस एक्स की पावर कितना है वन, तो वन बाई टू और वन को ऐड करते हैं तो हो जाता है थ्री बाई टू, तो टू तो है ही, और एक्स की पावर क्या हो गया हमारा थ्री बाई टू, समझ गए। तो ये आ गया हमारा आंसर। और मैंने आपको बताया था जब हम del y by del x limit x tend to del x tend to zero करते हैं तो हम इसको क्या लिखते हैं, d y by d x. क्या लिखते हैं, d y by d x. तो d y by d x क्या आ गया, माइनस वन बाई टू, और नीचे आएगा एक्स की पावर थ्री बाई टू। इस तरीके से आप इसको लिख सकते हो। तो ये हमारे first principal के दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे जो मैंने आपको कराए, ठीक है। और इसके बाद हम आपको थोड़े और टफ क्वेश्चन कराएंगे और डीपली ज़्यादा अच्छे से समझाने के लिए। ये बिल्कुल बेसिक से हमने स्टार्ट किया था ताकि सभी बच्चों को समझ में आ जाए, जिनको नहीं आता वो भी, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel Diksha academy Mundra. मैं बिल्कुल आराम आराम से सारे टॉपिक क्लियर कराऊंगा, चाहे अपने पचास वीडियो बने, चाहे चालीस वीडियो बने, चाहे दस बने, जितने भी बने, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ओके, thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।